तो हे गाइस, स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। सो गाइस, अगर आपके पास Moto g बयालीस मोबाइल है और आप उसमें app lock लगाना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप app lock को सेट कर सकते हो। क्योंकि दोस्त होता क्या है, यहाँ पर जो है आपको सेटिंग्स में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिलता है जहाँ से आप app lock कर पाओ। तो आपके लिए एक तरीका मैं लाया हूँ जो कि बहुत ही बेस्ट तरीका है दोस्तों। अगर आपके मोबाइल में app lock नहीं है तो आप उस ऐप को यूज़ कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको छोटा सा एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि बहुत ही बेहतरीन ऐप्स है। गाइस, इसको मैं काफ़ी दिनों से यूज भी करता हूँ। तो यहाँ पर आपको जाना है प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर लिख देना है app lock, app lock fingerprint लिखना है आपको। app lock फिंगरप्रिंट लिख करके सर्च करोगे तो यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पर आपको चौथे नंबर पर ये एप्लीकेशन मिल जाएगी, app lock फिंगरप्रिंट वाली। दोस्तों यही इसी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करना और कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है और जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगी तो इस तरीके से ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको ओपन कर लेना है। तो गाइस जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो ध्यान से देखना कौन सी सेटिंग करना है, बहुत ही ध्यान से देखना गाइस। तो यहाँ पर जैसे ही ओपन करेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, एक पासवर्ड बना लेना, जो भी आप रखना चाहते हो उसको पासवर्ड बना लीजिए। पासवर्ड बनाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से एड्स आ सकती है, तो आपको क्या करना है, ऐड को कट कर देना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस सबसे पहला जो काम करना है आपको यहाँ पर जो ओके का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि परमिशन देना है, तो परमिशन दे दीजिए, ओके कर दीजिए। और इसको परमिशन देना होगा तो परमिशन देना पड़ेगा, तो फिर से ओके करिए और फिर से इसको परमिशन दे दीजिए। फिर से ओके करेंगे और यहाँ पर अलाउ कर देंगे और ओके करेंगे। ओके करने के बाद गाइस यहाँ पर ये ऐप्स मैंने पहले से ही लॉक कर रखा है, आप चाहो तो इनको सबको हटा भी सकते हो। यहाँ से आप इसको क्लिक करके जो है इस पर ओके करोगे तो यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। तो तो गाइस यहाँ पर आपको ऐप्स को लॉक करने के लिए प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद जितने भी ऐप्स को आप लॉक करना चाहते हो उसको लॉक कर दीजिए यहाँ से। और लॉक करने के बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऐप्स आपके लॉक हो जाएंगे। तो गाइज अब आपको मैं दिखाता हूँ कि ये ऐप्स लॉक हुए या नहीं हुए। तो यहाँ पर मैंने क्रोम को लॉक कर रखा है, तो चलिए मैं क्रोम को ओपन करेंगे। और क्रोम को ओपन करते ही देखिए सबसे पहले ये फिंगरप्रिंट मांग रहा है। अगर आप फिंगरप्रिंट नहीं देते हो तो आप यहाँ पर टच कीजिए और आप पासवर्ड दे दीजिए और आपका app lock जो है ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसमें ऐप्स को लॉक कर सकते हो।